उत्तर भारत में प्रदूषण का कहर लगातार जारी है। लखनऊ में भी प्रदूषण की वजह से पूरे दिन धुंध छाई रहे। पिछले कई दिनों से लखनऊ में प्रदूषण ने सभी रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं, जिसकी वजह से लोगों को सांस लेने में दिक्कत हो रही है। लखनऊ के अटल बिहारी वाजपेयी ठिकाना अंतर्राष्ट्रीय स्टेडियम में धुंध की मोटी चादर छाई रही, जिसकी वजह से वहां प्रैक्टिस कर रही अफगानिस्तान टीम को भी मुश्किलों का सामना करना पड़ा।
पूरे उत्तर भारत को घेर रखा है, जिसका असर उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में भी देखने को मिल रहा है। हम इस वक्त मौजूद हैं लखनऊ के अटल बिहारी वाजपेयी एकाना स्टेडियम में, जहां आप देख सकते हैं यहाँ पर धुंध आपको दिखेगी साफ तौर पे। और जिस तरीके से यहाँ पर जो हालात हुए हैं पिछले कुछ दिनों में लखनऊ में, काफ़ी चिंताजनक हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर एकाना स्टेडियम में अफगानिस्तान और वेस्टइंडीज़ के बीच एक सीरीज़ भी होने वाली है, जिसमें तीन वनडे, तीन टी ट्वेंटी और एक टेस्ट मैच खेला जाएगा। आप देख सकते हैं हमारे पीछे जो अफगानिस्तान की टीम है वो यहाँ पर लगातार प्रैक्टिस कर रही है और वेस्टइंडीज़ की टीम भी यहाँ पर प्रैक्टिस कर रही है पिछले कुछ दिनों से। और ऐसी भी खबरें आ रही हैं, प्लेयर्स से ऐसा सुनने को मिल रहा है कि यहाँ जो धुंध है, यहाँ जो पोल्यूशन है, इसकी वजह से यहाँ पर कहीं ना कहीं दिक्कतों का सामना प्लेयर्स को भी करना पड़ रहा है और जो है उनको प्रैक्टिस करने में दिक्कत हो रही है, सांस लेने में दिक्कत हो रही है। तो ये दिक्कतें हैं, ये लगातार उत्तर भारत के जो क्षेत्र हैं उसमें बनी हुई है और लखनऊ में जो क्रिकेटर्स आए हुए हैं, विदेशी क्रिकेटर्स, उनको भी दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है। हालांकि कई तरीके के सरकारी फरमान भी जारी हुए हैं कि कहीं भी ऐसी जगह पर कोई भी ऐसी चीज़ नहीं जलाई जाएगी जिससे प्रदूषण हो और धुआं हो, लेकिन उसका जो असर है वो प्रदूषण कम करने में कुछ खास होता असर नज़र नहीं आ रहा है। कैमरा पर्सन अंकित यादव के साथ मयूर शुक्ला, live today, लखनऊ।